दोस्तों ये बताओ मज़ा आया कि नहीं आया कल के मैच में? भैया यूनाइटेड ने अपना पहला गेम premier league सीजन 2024-25 का जीता है और मुझे पता है बहुत सारे लोगों को बहुत सारी शिकायतें होंगी कि अरे यार कन्विंसिंग विक्ट्री नहीं लगी, स्कोर लाइन जो एक्सपेक्ट की थी वो दिखाई नहीं दी, चांसेस बरी नहीं हुए। लेकिन अगर आप पूरा मैच बैठ के देखोगे, अगर आपने पूरा मैच देखा तो आपको समझ में आएगा कि यूनाइटेड फेजेस में बेटर थी और यहाँ पर बहुत सारे इंस्टेंसेस पर तो बेस्ट टीम थी। फुलम ने यहाँ पर ऐसा कुछ क्रिएट किया नहीं है, ऑन the break खेलने की वो कोशिश कर रहे थे। अगर लोग यहाँ पर ये बोल रहे हैं कि उनको कल के गेम में पॉजिटिव्स नहीं दिखाई दिए या फिर उनको कल के गेम में यहाँ पर स्टाइल ऑफ प्ले दिखाई नहीं दिया, I think उनको हॉटस्टार पे दोबारा मैच पूरा नब्बे मिनट का देखने को मिल जाएगा विद कमेंट्री। एक बार प्लीज़ मेरी आपसे हाथ जोड़ जोड़ के गुजारिश है कि आप जाओ हॉटस्टार के ऊपर और वहाँ पर जाकर पूरा मैच दोबारा से देखो। देखो पॉइंट क्या है ना, इस वक्त पे सबको लग रहा है कि यूनाइटेड ने यहाँ पर साइनिंग्स कर ली हैं तो यूनाइटेड पहले मैच डे से बिल्कुल सिनर्जाइज दिखेगी। आपका हर एक प्लेयर का जो पास होगा वो इंच परफेक्ट होगा। यहाँ पर हर एक प्लेयर को पता होगा कि कौन सा पार्टनर उसका कब रन बनाने वाला है और उसको तब बॉल रिलीज करनी है। मुझे पता है आप लोग थोड़े डिसअपॉइंटेड हो गए, मैं भी हूँ थोड़ा डिसअपॉइंटेड। स्कोर लाइन जो होनी चाहिए थी वो हमें देखने को नहीं मिली है। We should have scored more than two goals क्योंकि हमने 2.51 का एक्सजी क्रिएट किया है। और कल के मैच में जो हमारे पास चांसेस आए, जैसे गर्नाचो वाला चांस, I think पूरे गेम का सबसे ईजी चांस जो था वो गर्नाचो वाला था। आप देखोगे यहाँ पर जो और दो ईजी चांसेस थे ब्रूनो फर्नांडिस वाले, वो भी यहाँ पे कन्वर्ट नहीं हुए। और सोचो जिस जिस चांस पर हमने वो गोल स्कोर किया है उस चांस पे सबसे कम पॉसिबिलिटी थी गोल स्कोर होने की, and that is a beauty of football. यही इस स्पोर्ट को या फिर आप बोलोगे यहाँ पर एक कलेक्टिव यूनिट को आप देखते हो कि ये out of nothing moments produce करने वाला स्पोर्ट बनाती है। अब क्या हुआ कल के मैच में, यहाँ पर जोशुआ zirkzee को हम लेकर आए आपके सब्स्टिट्यूट के तौर पे। उनका पहला ऑफिशियल गेम था यहाँ पर और उन्होंने अपने पहले ही डेब्यू गेम में अपने अपने डेब्यू गेम में यहाँ पर स्ट्रेटफोर्ड एंड पे गोल स्कोर कर दिया। एंड बहुत सारे लोग बोल रहे थे कि अरे लास्ट ईयर जो वूल्स के अगेंस्ट हमने ओपनिंग मैच डे खेला था ना, ये बहुत हद तक सिमिलर था। आपको शायद याद नहीं है, लेकिन उस गेम में we got out muscled, we got bullied and हम उस गेम में लकली वरान के गोल के चक्कर में जीत गए थे, but we were not the better team. और उस गेम में कॉन्ट्रोवर्शियल डिसीजन भी आया था जो कि पेनल्टी मिलनी चाहिए थी कलाजिच वाले टैकल के ऊपर, जब उन्होंने आपके टेक डाउन करते कलाजिच को, लेकिन वूल्स को पेनल्टी नहीं मिली थी। इस गेम में आप देखोगे यहाँ पर एज सच कोई इंसिडेंट नहीं हुआ और एज सच कोई मोमेंट भी प्रोड्यूस नहीं किया फुलम ने जहाँ पर हमें लगा हो कि अरे नहीं भाई we can go behind. हाँ एक चीज़ ज़रूर मैं बोलूँगा, कल के गेम में आपको एक चीज़ तो पता लग गई है, अगर कैसेमीरो को थोड़ा प्रोटेक्शन आप दो, और ये चीज़ मैंने आपको उस दिन कम्युनिटी शील्ड वाले गेम के बाद भी बोली थी। देखो कल का गेम एक प्राइम एग्जाम्पल, एक परफेक्ट एग्जाम्पल है क्यों आपको यहाँ पर अपने मेन प्लेयर्स को भी प्रोटेक्शन देना ज़रूरी है। लास्ट ईयर कल एरिक ten hag का स्टेटमेंट आप खुद सुनो बैठ के, उन्होंने क्या बोला, this is the Casemiro I know and this is actually the Casemiro that we used to watch at Madrid, या फिर हमने पहले सीजन में एट यूनाइटेड देखा था, where he was fearless, he was going for tackles, he was going for aerial duels, he was taking the shots. और यहाँ पर आप देखोगे क्रिएटिव साइड भी हमें कल कैसेमीरो की वापस से देखने को मिली है।
आपको याद होगा कम्युनिटी शील्ड वाले गेम में भी यहाँ पर बहुत सारे आपके थ्रू बॉल्स निकाले गए थे, बहुत सारे चांसेस क्रिएट करने की कोशिश की थी कैसेमीरो ने, और कल के गेम में भी हमें वही चीज़ देखने को मिली है। आप देखो कि अगर फोर मैन मिडफील्ड आपको प्रोवाइड की जा रही है, उस केस में कैसेमीरो अपना बेस्ट गेम आपको प्रोवाइड कर सकते हैं, क्योंकि देखो कैसेमीरो एक ऐसा प्लेयर है जो कि इस एज पर आकर उतना शायद आपको स्पीड ना दे पाए, लेकिन आपको प्रिसीजन दे सकता है, आपको यहाँ पर पासिंग रेंज दे सकता है। कैसेमीरो शायद आपको वो जो आप बोलते हो ना इंच परफेक्ट वेटेड पासेस ना डिलीवर कर पाए, लेकिन क्रॉस फील्ड प्ले में Casemiro स्टिल गॉट it. और सेट पीसेस पर अभी भी अगर मैं बात करूं, लास्ट ईयर या उससे पिछली साल भी हमारा सबसे बड़ा जो एसेट था वो कैसेमीरो ही था, क्योंकि आप जब सेट पीसेस के लिए क्रॉसेस डिलीवर कर रहे हो तो there is one player who is always there at the edge of the box, या फिर आप बोलोगे हर बॉल को क्लेम करने के लिए, एंड that is Casemiro. कल के गेम में आपने देखा कि Harry Maguire had a wonderful game. Harry Maguire और आपने लीचा मार्टिनेज को पार्टनरशिप करते देखा, और आसान नहीं था fulham की उस पेसी अटैक के सामने डिफेंस कर पाना, क्योंकि पहली बात तो हम काफ़ी हाईलाइन खेलने की कोशिश कर रहे थे, और उसके बाद फिर ऑन the break जब आप बार बार कैच हो रहे थे तो उस पॉइंट ऑफ टाइम पे there were to three instances जहां पर मैगवायर वाज ऑल अलोन, क्योंकि लीचा काफ़ी आगे पुश कर चुके थे। तो उस केस में यहाँ पर आपने देखा कि हैरी मैगवायर ने अपना जो कंपोजर था वो मेंटेन करके रखा। कल एरिक टेन हैग ने बोला भी है कि this is not आपकी लास्ट ईयर वाली back four, this is a proper back four. और उस प्रॉपर बैक फोर में कल हमें एक नया चेहरा देखने को मिला था, एंड that was Mazraoui. अब आप ये सोचो कि सिर्फ तीन ट्रेनिंग सेशंस अटेंड किए MazraOUI ने, और यहाँ पर MazraOUI was straight away slotted into the first team. और कल के गेम में जब तक MazraOUI pitch के ऊपर थे, that right back spot looked very solid. और इसीलिए ज़रूरी था कि यहाँ पर हमें एक ऐसा राइट बैक मिले जो सिर्फ डिफेंसिव कवर ना दे, हमें थोड़ा सा अटैकिंग इनपुट भी दे। और आपने देखा है कि शुरू में जो कॉम्बिनेशन प्ले बन रहा था बिटवीन अमाद एंड MazraOUI, वो देखकर आपको थोड़ा फुटबॉल बेटर दिख रही थी उस राइट हैंड साइड के ऊपर, क्योंकि आपने देखा है अक्सर जब हम वैन बिसाका को यूज़ करते थे उस, उस राइट स्लॉट के ऊपर, तो वहाँ पर अमाद का गेम थोड़ा रिस्ट्रिक्टिव हो जाता था, क्योंकि सब कुछ उसे ही करना पड़ रहा था। लेकिन कल MazraOUI के आने के बाद से ओवरलैपिंग रन्स मिल रहे थे, आप देख रहे थे यहाँ पर वो इन्वर्ट भी कर रहा था बंदा, तो उस केस में यहाँ पर आपके ऑप्शंस काफ़ी ज़्यादा खुल गए थे। और उस इसी वजह से आपके माउंट और ब्रूनो का गेम भी बहुत हद तक सिमिलर, आप बोलोगे यहाँ पे सिंपल हो गया था। एंड कल की गेम में येस, कम्युनिटी शील्ड में Mount was nowhere to be seen, but कल के गेम में माउंट का गेम भी मुझे काफ़ी पसंद आया। अगेन देखो यार, लीचा मार्टिनेज की जितनी तारीफ की जाए उतनी कम है। और ये बैक फोर जो है ना, इसमें भी मथायस डी लिट ने डेब्यू नहीं किया है। अब आपके पास, मैं तो अज्यूम करके चल रहा हूँ कि अब मैगवायर नहीं बेचे जाएंगे, हाई पॉसिबिलिटीज देयर कि आपके विक्टर लिंडलॉफ सेल किए जाएं और यहाँ पर आपके जेडन सैंचो जा सकते हैं, क्योंकि जेडन सैंचो के रिगार्डिंग कल जब पूछा गया यहाँ पर एरिक टेन हैग से सवाल, तो ten हैग ने साफ सिंपल तौर पे बोला कि हम ऑप्शंस देख रहे हैं, अभी बहुत सारी चीज़ें ओपन हैं एंड यहाँ पर ईयर इन्फेक्शन हुआ था, इस वजह से जेडन को इंक्लूड नहीं किया गया। अगर वो फिट होते तो डेफिनेटली उनको भी यूज़ किया जा सकता था। हम अपनी सारी पॉसिबिलिटीज़ ओपन करके रखे हुए, लेकिन जैसे जैसे दिन बीत रहे हैं और जैसे जैसे आपने देखा है दो मैच डेज में लगातार जेडन सैंचो को इंक्लूड नहीं किया गया है, तो उसके बाद से चीज़ें तय हैं कि Sancho is on his way out. और उसके अलावा अगर आप सोशल मीडिया एक्टिविटीज़ भी देखोगे जेडन सैंचो की, तो भी यहाँ पर आपको समझ में आएगा कि जेडन सैंचो इज नॉट, आप बोलोगे, willing to stay at United, या फिर United management has already taken a decision about Jadon Sancho. बस इतना है कि हमें यहाँ पर अब पैसे देने वाली एक टीम चाहिए जो कि जेडन सैंचो के लिए जो हमारा आस्किंग अमाउंट है वो पे कर दे। अगर आप बात यहाँ पर करो कोबी मेनो की, अगेन भाई at the age of 18-19 he such a mature player, वो कामनेस ऑन द बॉल, वो आप देखोगे वो जो डिस्ट्रीब्यूशन लेवल है उसका वो टॉप नॉच है और बहुत कम प्लेयर्स में इस एज के ऊपर इतना सिंप्लिसिटी और इतनी मेच्योरिटी देखी गई है ऑन द बॉल, या फिर आप बोलोगे विद द बॉल और without the ball, but Kobbie Mainoo के अंदर वो है मेच्योरिटी। यहाँ पर मार्कस रैशफोर्ड का गेम ज़रूर मैं बोलूँगा कि मुझे पसंद नहीं आया। ही देखो, ये बोलना गलत तो नहीं होगा that Marcus Rashford is a one tail pony, sorry one trick pony, क्योंकि अगर हम मार्कस रैशफोर्ड का गेम देखेंगे उठा के तो मार्कस रैशफोर्ड कट बैक करते हैं, शॉट्स लेते हैं, या फिर वो यहाँ पर ट्राई करते हैं कि उनके इन बिहाइंड रन अगर कोई बना रहा है, ओवरलैपिंग रन अगर कोई बना रहा है, उसको बॉल डिलीवर कर दे। प्रॉब्लम क्या रही, डेलो का गेम लूक शॉ से बिल्कुल अलग है। Luke Shaw time and time again आपको ओवरलैपिंग रन बनते दिख-, बनते दिखते हैं, लेकिन यहाँ पर आप देखो कि डिएगो डेलो के केस में उल्टा है। डिएगो डेलो आपके यहाँ पर इन्वर्ट करते हैं मिडफील्ड में, जिस वजह से मार्कस रैशफोर्ड को वो कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा था आपके डिएगो डेलो के साथ खेलने के लिए। और इसीलिए एक प्रॉपर लेफ्ट बैक ज़रूरी है, क्योंकि यहाँ पर जो कॉम्बिनेशन प्ले हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं रैशफोर्ड और आपके लेफ्ट बैक के बीच में, वो आपको डेलो के साथ देखने को नहीं मिलेगा। लूक शॉ आते हैं, आपको दिखता है कि भाई Luke Shaw makes those overlapping runs, और उस केस में रैशफोर्ड की बहुत हेल्प भी हो जाती है। क्वालिटी ऑफ क्रॉसेज भी इंप्रूव होते हैं, डेफिनेटली कॉम्बिनेशन प्ले भी इंप्रूव होता है। लेकिन प्रॉब्लम ये कि लूक शॉ चाहे जितने अच्छे खिलाड़ी हों, अगर एक प्लेयर अपने आप को फिट नहीं रख पा रहा है तो फिर उसका हम यहाँ पर ज़्यादा यूज़ नहीं कर सकते, या फिर हम बोले तो मैक्सिमम अपना जो टीम से हम निकाल सकते हैं आउटपुट, वो निकाल के नहीं ला पाते हैं। अगर आप देखोगे कल के गेम में एरिक टेन हैग ने मैनेज बहुत अच्छे से की चीज़ें। हाँ ये ज़रूर है कि जॉनी इवांस को इंट्रोड्यूस करना मेरे लिए थोड़ा सा ऑड लगा था, क्योंकि हमने यहाँ पर आउट ऑफ पोजीशन पुश किया था आपके लिसांड्रो मार्टिनेस को, हमने उनको लेफ्ट बैक पे डाला। लेकिन एक चीज़ और हमें समझनी पड़ेगी कि MAZRAOUI को भी हम अभी पूरे पूरे नब्बे मिनट्स नहीं खिला सकते हैं। पहली बात तो क्योंकि वो उनका जो इंजरी रिकॉर्ड रहा है पिछले छः सात महीने में, वो एक पॉइंट ऑफ कंसर्न है। दूसरी चीज़, ही इज़ अ न्यू साइनिंग, तो हमें उसको टाइम देना पड़ेगा इस नए, आप बोलोगे, लीग में एडजस्ट होने के लिए, अपने टीममेट्स को और समझने के लिए। कल के गेम में यहाँ पर फुलम के अगेंस्ट जो हमने डिफेंसिव डिस्प्ले दिखाया वो टॉप नॉच था, लेकिन हमारा जो In front of the goal performance रहा है वो खासा ख़राब रहा है। गर्नाचो को ओपन गोल मिला, वो मिस कर गए। रैशफोर्ड को यहाँ पर हाफ चांसेस मिले, वो वहाँ पर बरी नहीं हुए। ब्रूनो फर्नांडिस को दो क्लियर कट अपॉर्चुनिटीज मिली बरी करने की, वो यहाँ पर गोल स्कोर नहीं कर पाए और काफ़ी ज़्यादा ओवर एम्बिशियस पासेस रिलीज करने की कोशिश की। विद द गेम्स आप देखोगे यहाँ पर ये चीज़ें कवर अप होंगी एंड ये चीज़ें यहाँ पर और इंप्रूव होंगी, इसीलिए हमने यहाँ पे रूड वैन निस्टलरॉय को अपॉइंट भी किया है। मुझे पता है बहुत सारे लोग कल के गेम के बारे में बोलेंगे अरे यार ले ये तो लास्ट ईयर जैसा ही है। अगर आप लास्ट ईयर के गेम से इस साल के गेम्स को, मतलब इस साल के इस गेम को कंपेयर करोगे ना, तो आपको बहुत सारे डिफरेंसेस पता चलेंगे और आपको पता चलेगा कि हमने किस सेक्टर में फुटबॉल अपनी इंप्रूव की है। ten hag ने कल बहुत अच्छी बातें बोली हैं रिगार्डिंग आर, आप बोलोगे यहाँ पर टीम। उन्होंने ये चीज़ बोली है कि ये साइनिंग्स जो आई हैं ये आपको टीम का जो ओवरऑल सेटअप है वो चेंज करती दिखेंगी और यहाँ पर डेफिनेटली विद ईच गेम आपको इंप्रूवमेंट होता दिखेगा। Victory was much more important. देखो रेदर देन क्लेमिंग कि हमने तीन गोल स्कोर किए, चार गोल स्कोर किए, फुटबॉल बेटर खेली, अच्छी टीम थे हम, बेटर टीम थे हम out of two and definitely तीन पॉइंट्स हमें मिले, वो सबसे बड़ा हमारे लिए बूस्ट है। जैसे जैसे आपके तीन चार गेम निकले, क्योंकि आपको यहाँ पर सीजन का बहुत अर्ली इन द सीजन आपको इसी महीने के अंदर लिवरपूल को भी खेलना है, तो यहाँ पर आपको ध्यान में रखना है ये चीज़ कि आपको अपने प्लेयर्स भी फिट रखना है। और एक चीज़ जो ten hag ने बोली वो यही थी कि भैया देखो प्लेयर्स इंजर्ड नहीं हुए हैं, वो सबसे बड़ा बूस्ट है हमारे लिए, क्योंकि हमने देखा लास्ट ईयर कितना फ्रीक्वेंटली हमारे प्लेयर्स इंजर्ड हुए थे। अब यहाँ पर डिलिट कब तक स्लॉट इन होंगे आपके फर्स्ट टीम में वो देखना होगा। आपके लेफ्ट बैक के तौर पर कोई प्लेयर आता है नहीं आता है। और हाँ, लेटेस्ट अपडेट मैनुअल उगार्ते is that कि उगार्ते यहाँ पर बहुत डेस्परेट हैं यूनाइटेड ज्वाइन करने के लिए और psg इंटरेस्टेड है जेडन सेंचो को लाने के लिए। हो सकता है यहाँ पर ये डील मटेरियलाइज हो जाए और अगले दो तीन दिन के अंदर आपको Manuel Ugarte to Manchester United की न्यूज़ भी सुनने को मिले। आज और भी मैचेस हैं, आपका आर्सेनल का गेम हो गया, आपका विला का गेम हो गया, वो सारे मैचेस आप अगर देखना चाहते हैं मेरे साथ बैठकर तो मुझे बताइए कमेंट सेक्शन में, will definitely do a watch along. बाकी thank you so much for being part of this wonderful community. हम बहुत नज़दीक हैं 88K के, तो जितने भी लोगों ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है हमें तो kindly do it. And with every detail of the match day this is the place जहां पर आपको सब कुछ सुनने को मिलेगा। हर मैच डे का ब्रेकडाउन करेंगे हम। And thank you so much for tuning in. बाकी इसी के साथ मैं आपसे लूंगा अलविदा, मिलता हूं अगली video में। ध्यान रखिए अपना। अब दफा congrats, glory glory man united, good bye, take care.